Welcome back to the Gujarati chess zone. दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं scandinavian defence पार्ट थ्री। हमने scandinavian defence में दो भाग देख लिए पोर्टुगीज गैम्बिट में। आज मैं पोर्टुगीज गैम्बिट में आपको क्लासिकल वेरिएशन दिखाने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपको एक बढ़िया सी एंड game दिखाना चाहता हूँ। तो देखिए, यहाँ पे ये पोजीशन है आपके सामने, जिसमें ब्लैक वाइट सॉरी वाइट जोगजोंग में है। वाइट अपनी क्वीन कहीं भी मूव करेगा तो ब्लैक क्वीन एफ वन चेक वगैरह कुछ कर सकता है। यहाँ पे ब्लैक ने बहुत बढ़िया मूव की थी नाइट डी टू, लेकिन इसके रिप्लाई में काउंटर प्ले वाइट को बहुत ही बढ़िया मिला था दोस्तों। और ये पूरी एंड तक मैंने game देखी हुई है। यहाँ पे वाइट खेल रहा है सी सिक्स काउंटर अटैक। अगर क्वीन से बिशप मारता है तो सिंपल क्वीन टेक्स क्वीन होती है, और नाइट से अगर क्वीन मारता है ब्लैक तो सिंपल विनिंग है, bishop takes queen, then knight C three, C seven और यहाँ पे क्वीन प्रमोट हो जाएगी। तो ये पोजीशन में ब्लैक ने बहुत सोच के रिप्लाई दिया था queen F four. Queen F four के बाद वाइट क्वीन सी वन खेल रहा है। अब अगर ब्लैक क्वीन टेक्स पॉन करता है तो सिंपल पीस प्लस हो जाता है वाइट। तो ब्लैक ने सोचकर नाइट टेक्स पॉन किया। ब्लैक ने ये सोचा है कि क्वीन एक्सचेंज होने के बाद अगर पॉन पुश सी सेवन आता है तो सिंपल नाइट डी सिक्स विनिंग है। तो यहाँ पे वाइट ने क्वीन एक्सचेंज कर ली और ये एक ब्रिलियंट मूव मुझे दिखी, bishop C five line closing का ऑप्शन। अब यहाँ पे सारे स्क्वायर्स कंट्रोल हो गए दोस्तों। नाइट टेक्स बिशप के बाद pawn C seven, knight E six और पॉन सी एट क्वीन और सिंपल वाइट विंस। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम scandinavian defence, उसका तीसरा पार्ट जिसमें classical variation white E four, हम खेलेंगे D five, E takes D five, knight F six, D four, bishop G four, knight F three. ये क्लासिकल वेरिएशन है। नाइट एफ थ्री के सामने हम खेलेंगे queen takes D five. After queen D five, अब यहाँ पे वाइट के पास दो तीन चॉइस है, मैं दिखाना चाहता हूँ। पहले नाइट बी डी टू देख लेते हैं। अगर नाइट बी डी टू करता है तो सिंपल आपको नाइट से सिक्स करना है। सी थ्री, इसके सामने E five, bishop C four, bishop takes F three, bishop takes D five.
Bishop takes D one, bishop takes C six, B takes C six, pawn takes pawn. दोस्तों यहाँ knight G five, knight G four एक बहुत ही बढ़िया मूव है। अगर किंग से बिशप मारते हैं तो फिर नाइट फोर्क में आपको रुक मिल जाएगा, और अगर एच थ्री करते हैं तो नाइट टेक्स पॉन सिंपल, और फिर हम अच्छे से एंड game में जाएंगे। दूसरा वेरिएशन देखते हैं एन बी डी टू के अलावा। यहाँ पे आप अलग-अलग भाग करके लिख सकते हो, वेरिएशन ए, वेरिएशन बी और वेरिएशन सी, ऐसे ऐसे करके अपनी खुद बुक बना सकते हो ये वीडियो देख के। यहाँ पे दोस्तों सी फोर अगर करता है फिफ्थ मूव में वाइट, तो भी हम बिशप टेक्स एफ थ्री मारेंगे, जी टेक्स एफ थ्री, उसके बाद queen H five, Q B three, N B D seven, poison pawn है, बी सेवन नहीं मार सकता वाइट, वरना और भी अटैक आ जाएगा रुक जी एट से। बिशप जी टू, और नेक्स्ट मूव में हम लॉन्ग कैसल करके सिंपल खेल सकते हैं। सेव अगर सी वन, दोस्तों अब तीसरा वेरिएशन में दिखाना चाहता हूँ सी वेरिएशन, जिसमें हमने तीन भाग किए हैं। Part of three, queen D five, C four, C four के बजाय एन सी थ्री अगर करता है तो भी हम क्वीन एच फाइव खेलेंगे, बिशप ई टू, यही एक सही मूव है वाइट के लिए, और हम खेलेंगे नाइट सी सिक्स। यहाँ से वाइट के पास बिशप एफ फोर की चॉइस है, बिशप ई थ्री खेल सकता है वाइट, और या फिर सिंपल शॉर्ट कैसल कर सकता है। पहले देखते हैं बिशप एफ फोर में क्या होता है। अगर वाइट खेलता है बिशप एफ फोर, यहाँ सिंपल आपको लॉन्ग कैसल करना है, वाइट करेगा short castle, queen F five surprise move है जो बिशप पे अटैक करता है और क्वीन को बिशप के डायगोनल से हटा देते हैं। बिशप ई थ्री, फिर E five, D five, knight B four, H three, bishop takes F three, bishop takes F three और नाइट टेक्स सी टू।
ये है पहला वेरिएशन। सी में सी टू करके आप लिख सकते हैं उसको अलग से, जिसमें हम देखेंगे बिशप एफ फोर के बजाय bishop E three, long castle करना है यहाँ भी आपको। वाइट करेगा short castle, E five, queen की लाइन में जो रुक है उसका फ़ायदा हम उठाते हैं। H three, E takes D five, यहाँ पे आप एक्सक्लेमेशन मार्क दे सकते हो, बहुत ही बढ़िया मूव है ब्लैक की। Knight into D four only option है। Bishop takes E two, N C E two, bishop C five, pinning knight पे अटैक बढ़ाना है। सी थ्री सपोर्ट और आर एच ई एट, काफ़ी अच्छा पोजीशन, अच्छी पोजीशन है ब्लैक के लिए। ओके, थर्ड वेरिएशन सिंपल है जिसे देखना जरूरी नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। बिशप ई थ्री के बजाय सिंपल शॉर्ट कैसल करता है, तो यहाँ पे आपको लॉन्ग कैसल करके आगे खेलना है। H three, knight takes D four, knight takes D four, bishop takes E two, और हम सेम वेरिएशन नंबर टू में चले जाएंगे। अच्छा लगा होगा आपको वीडियो, और पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों, और हो सके तो शेयर भी कीजिए। हम मिलेंगे नए चैप्टर में scandinavian defence दूसरा वेरिएशन लेके मैं नेक्स्ट वीडियो में आऊँगा आपके सामने। तब तक के लिए जय हिंद, जय गुजरात।